हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा चार के विषय पर्यावरण अध्ययन के सप्ताह पच्चीस की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है पाठ बाईस, दुनिया मेरे घर में। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। बच्चों, आप देख सकते हैं जो चित्र है आपके इस पाठ का है, इसमें प्रतिभा जो है बच्चों के साथ खेल रही थी। अब शाम का समय हो गया है, इसलिए वह जल्दी से अपने घर जा रही है। तो बच्चों, क्वेश्चन है, प्रतिभा अपने दोस्तों के घर से अपने घर जल्दी क्यों जा रही थी? तो बच्चों, आंसर है, प्रतिभा अपने दोस्तों के घर से अपने घर जल्दी इसलिए आ रही थी क्योंकि लड़कियों के लिए नियम था कि शाम होने से पहले वे अपने घर पहुंच जाएं। अब बच्चों, क्वेश्चन है, प्रतिभा के अनुसार क्या सही नहीं था? तो बच्चों, आंसर है, प्रतिभा के अनुसार यह सही नहीं था कि लड़कों के लिए अलग नियम और लड़कियों के लिए अलग नियम हैं। अब बच्चों, यहाँ पर ये चित्र है, तो बच्चों इस चित्र में क्या है, यहाँ पर अक्षय जो है अपने दोस्तों के साथ है। तो अक्षय की ये कौन है, चित्र में दादी हैं, जिन्होंने अक्षय से कहा था कि वह उसके दोस्त अनिल के यहाँ पर कुछ भी खाए पिए ना। तो बच्चों, क्वेश्चन है, अक्षय की दादी माँ ने उसे दोस्त के घर कुछ भी खाने या पीने के लिए क्यों मना किया था? तो बच्चों, आंसर है, अक्षय की दादी माँ ने उसे दोस्त के घर कुछ भी खाने या पीने के लिए इसलिए मना किया था क्योंकि उनके परिवार, धर्म अथवा जाति अलग थी। नेक्स्ट है, आपके घर में जरूरी फैसले कौन लेता है? तो बच्चों, आंसर है, मेरे पिताजी घर में जरूरी फैसले लेते हैं। वो काफ़ी सोच समझकर और परिवार के भले के लिए फैसले लेते हैं। तो बच्चों, आपके घर में जो भी फैसले लेता है आपके परिवार में, तो आप उसका नाम लिखेंगे। अब बच्चों, यहाँ पर है गुड टच और बैड टच, इट मीन्स अच्छे स्पर्श और बुरे स्पर्श। तो बच्चों, pat from the teacher, teacher के द्वारा शाबाशी देना गुड टच होता है। Dad giving bath to you and cleaning your private part, आपके पिता के द्वारा आपको नहलाया जाना, तो बच्चों क्या है, गुड टच है। ब्रदर पुलिंग योर चीक्स, यदि भाई आपके गालों को खींचता है, that is good touch. Stranger touching your private parts, तो बच्चों बैड टच क्या है, यदि कोई अजनबी व्यक्ति आपके प्राइवेट पार्ट्स को टच करता है, that is bad touch. Stranger touching your private parts and asking to keep it as secret, यदि कोई स्ट्रेंजर आपके प्राइवेट पार्ट्स को टच करता है और इसके बारे में किसी को बताने के लिए मना करता है, तो it is bad touch. Someone threatening और ट्राइंग टू हर्ट you, या कोई अजनबी व्यक्ति आपको धमकाता है या फिर आपको हर्ट करता है, तो बच्चों इट इज़ बैड टच. तो आपको बच्चों पता होना चाहिए कि बैड टच क्या है और गुड टच क्या है। अब बच्चों क्वेश्चन है, निम्न प्रश्नों का उत्तर दीजिए। प्रश्न है, ऋतु को मीना के मामा का स्पर्श कैसा लगा, अच्छा या बुरा? तो बच्चों बुरा लगा, यहाँ पर लिखेंगे बुरा। अगर आपको किसी का स्पर्श, स्पर्श कहते हैं छूने को, स्पर्श बुरा लगता है तो आप क्या करेंगे? तो बच्चों आंसर है, मैं उनसे छूने के लिए मना करूंगी और घर जाकर अपने माता पिता को बताऊंगी। नेक्स्ट है, चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर क्या है? तो बच्चों आंसर है वन जीरो नाइन एट, ये क्या है? चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर है। अब बच्चों यहाँ पर प्रश्न है, नशे से मुक्ति विषय पर पोस्टर बनाइए। तो बच्चों यहाँ पर नशा मुक्ति विषय पर पोस्टर बनाएंगे इस तरीके से। बच्चों ये क्या है? ये है शराब। बच्चों ये जो है आप देख सकते हैं, यहाँ पर स्लोगन क्या है? नशा छोड़ो परिवार से नाता जोड़ो। तो बच्चों आप देख सकते हैं ये शराब यहाँ से पीना चाहता है और जो फैमिली है इसकी इसे रोक रही है। तो बच्चों आप भी नशा से मुक्ति के लिए पोस्टर बनाएंगे। जीवन कौशल। बाढ़। बाढ़ प्राकृतिक आपदा का सबसे अधिक होने वाला प्रकार है। बाढ़ पानी का वह बहाव है जो आमतौर पर शुष्क सूखी भूमि को जलमग्न कर देता है। इट मीन्स चारों तरफ पानी पानी हो जाता है, जैसे कि इस पिक्चर में आप देख सकते हैं। बाढ़ निम्न जल निकायों से पानी के एक अति प्रवाह के रूप में हो सकता है, जैसे कि नदी से, झील से, महासागर से। यह पानी का उसकी सामान्य सीमाओं को लांघने का परिणाम है या यह संतप्त भूमि पर बारिश के पानी के संचय के कारण हो सकता है। कभी-कभी बाढ़ इतनी भयंकर हो सकती है कि वह पूरे घरों को डुबा देती है और शहरों के बुनियादी ढांचे को बर्बाद कर देती है। तो बच्चों आप इस चित्र में देख सकते हैं कि बाढ़ से कैसे घर डूब जाते हैं। बाढ़ को रोकना बहुत मुश्किल है, लेकिन उसे रोकने के कुछ तरीके हैं। बाढ़ आपदा प्रबंधन प्राधिकरण समय-समय पर लोगों को जागरूक और शिक्षित करता है ताकि बाढ़ के प्रभावों को कम किया जा सके और वे एक आपातकालीन किट तैयार कर सकें। अब बच्चों यहाँ पर आपके लिए क्वेश्चन है, आपदा प्रबंधन सहायता हेल्पलाइन नंबर क्या है? तो बच्चों आंसर है आपदा प्रबंधन सेवाएं। बच्चों वन जीरो एट पर कॉल कर सकते हैं आप। प्राकृतिक आपदा नियंत्रण कक्ष, तो बच्चों वहाँ का नंबर है वन जीरो नाइन सिक्स, इस पर भी आप कॉल कर सकते हैं। और बच्चों तीसरा नंबर है प्राकृतिक आपदा के लिए केंद्रीय राहत आयुक्त का नंबर है बच्चों ये वन जीरो सेवन जीरो। अब प्रश्न है, बाढ़ को रोकना बहुत मुश्किल है, लेकिन हमें उन्हें रोकने के लिए कुछ करने की ज़रूरत है जिससे नुकसान की संभावना को कम किया जा सके। बाढ़ को रोकने के लिए दो तरीके लिखें। तो बच्चों आंसर है नदी में जल के प्रवाह को नदी के किनारों पर ऊंचे बांध बनाकर बीच में बनाए रखना ताकि पानी दूर तक ना फैल सके। नालों की जल निकास क्षमता को बीच में गहरा करके बढ़ाना। अब बच्चों क्वेश्चन है, बाढ़ के समय इस्तेमाल करने के लिए एक आपातकालीन किट में क्या होना चाहिए? किन्हीं चार वस्तुओं की सूची बनाइए। तो बच्चों आंसर है हमारी उस किट में क्या होना चाहिए, जैसे कि प्राथमिक चिकित्सा किट, भोजन और पानी, टॉर्च, रेडियो, सीटी और स्थानीय नक्शा।
संस्कार शाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक मंजिल न मिल जाए। किसने कहा है? स्वामी विवेकानंद ने। खाने पीने में आज आप क्या लेंगे? सर्दी के मौसम में खाए जाने वाले विशेष पकवान जैसे कि गोंद के लड्डू तथा बाजरे की खिचड़ी इत्यादि को आहार में शामिल करें। गतिविधि में रसोई के काम में माताजी की सहायता करें तथा मसालों की पहचान करें। खेल में आज आप क्या करेंगे? शतरंज का खेल खेलेंगे जिसे आप चेस कहते हैं। विशेष क्या है बच्चों आज? कोरोना तथा अन्य किसी भी बीमारी से बचने के लिए चेहरे पर मास्क लगाएं, शारीरिक दूरी का पालन करें और हाथों को सैनिटाइज करें और बार बार धोएं। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें, प्रतिदिन स्नान करें, खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.